हाँ जी, राम राम जी, क्या हालचाल आपके? उम्मीद करता हूं आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। बहुत सारे साथियों के मैसेज आ रहे हैं कि cet mains के नेक्स्ट एग्जाम कब होंगे, cet mains के जो बचे हुए ग्रुप के एग्जाम हैं वो कब होंगे। बहुत सारे साथियों के मैसेज आ रहे हैं कि 25 फरवरी को ग्रुप नंबर 6 का एग्जाम है या नहीं है। जी हाँ, कॉमर्स ग्रुप का एग्जाम है या नहीं है, बहुत सारे साथियों के मैसेज आ रहे हैं। ताऊ जी कंफर्म बता दो 25 फरवरी को एग्जाम है या नहीं है। तो दोस्तों cet mains में 21 फरवरी के बाद जो भी पहले अपडेट आई थी वो सारी की सारी उनके ऊपर कांटा लगा दो, और अब 21 फरवरी के बाद ही आगे के जो एग्जाम होंगे वो 21 फरवरी के बाद ही होंगे, और इसके बाद ही दोस्तों जो एग्जाम शेड्यूल आएगा वो इसके बाद ही आएगा, उससे पहले नहीं आएगा। ठीक है जी, 21 फरवरी के बाद ही एग्जाम शेड्यूल आएगा। 21 फरवरी में क्या है, कोर्ट में सुनवाई है, कोर्ट में क्या है, सुनवाई है इंपॉर्टेंट केस की, ग्रुप नंबर 56 और 57 की। 20 केस है दोस्तों, 20 केस की सुनवाई है 21 फरवरी को। तो 21 फरवरी के बाद ही hssc जो आपके अन्य ग्रुप के एग्जाम के शेड्यूल है वो जारी करेगा। जो 25 फरवरी को कॉमर्स की अपडेट आ रही थी वो आप कैंसिल समझे, वो अब 25 फरवरी को कॉमर्स का एग्जाम नहीं हो रहा है। ठीक है, अब मैं आपको बार-बार पहले बोलता था कि 7 मार्च तक ये एग्जाम कंप्लीट करेंगे, तो संभावना है कि 7 मार्च तक ही करेंगे। और अब जो कॉमर्स आपके एग्जाम होंगे वो दोस्तों लगभग आप मान के चलिए कि 30, अ, मतलब अगले महीने की मान के चलिए आप 27-28 फरवरी के बाद ही एग्जाम होंगे दोस्तों। ठीक है, उससे पहले एग्जाम नहीं होगा, कि एक सप्ताह तो मिनिमम क्या है, एक सप्ताह तो मिनिमम चाहिए दोस्तों। ठीक है ना, एक सप्ताह तो मिनिमम चाहिए इनको। ठीक है, तो एक सप्ताह के बाद यानी कि 27 फरवरी के बाद ही आप कोई एग्जाम मानिए, उससे पहले कोई भी एग्जाम नहीं होगा। ठीक है, और मार्च के पहले वीक में सारे के सारे एग्जाम हो जाएंगे। 21 फरवरी को फैसले के ऊपर डिपेंड करती है बाकी सारी चीजें के। 21 फरवरी को हो सकता है भाई, अ, कुछ स्थिति बदल जाए, वो अलग बात होगी। यदि 21 फरवरी को hssc के अंडर में सारी चीजें कंट्रोल में रही तो ये सारे के सारे एग्जाम क्या है 7 मार्च से पहले पहले करवा लेंगे। ठीक है जी, अन्य ग्रुपों का एग्जाम का शेड्यूल आपका बाद में ही आएगा, 21 फरवरी के बाद में ही। और कॉमर्स ग्रुप की तैयारी करना चाहते हैं, अकाउंट ग्रुप की तैयारी करना चाहते हैं, ग्रुप नंबर 6 की तैयारी करना चाहते हैं, तो दोस्तों अपने पास बैच उपलब्ध है जिसमें आप R I T A M double A M ये कूपन कोड लगाएंगे, रीटा मैम 10, तो आपको दोस्तों एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, थ्योरी का बैच भी उपलब्ध है और एमसीक्यू का बैच भी उपलब्ध है। आपका दिल करे वो ज्वाइन कर लीजिएगा और 30-30 यूनिट कंप्लीट करवा रखी है, ठीक है। तो आप KTDT ऐप पे विजिट कर लीजिएगा। और कोई जानकारी आपको लेनी है, किसी प्रकार की समस्या है, 70 15 24 34 91 ये मेरा नंबर है जी, आप इस पे कॉल कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।